हेलो दोस्तों, welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से अनाउंस होने वाले recruitment के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपका पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा, कोई भी एग्जाम यहाँ पे जो है वो कंडक्ट नहीं कराई जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में सब कुछ आपको शेयर करने वाला हूं, जैसे कि पोस्ट क्या रहने वाली है, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशंस और एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या होने वाला है, सिलेक्शन प्रोसीजर मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आपको बोल दिया है। अब इसमें स्टाइपेंड यानी सैलरी आपको कितनी मिल जाएगी और भी आपको इसके रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपडेट है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया सामाजिक उत्थान आवाम प्रशिक्षण संस्थान की तरफ से, जो कि स्पॉन्सर्ड बाय है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अब इसमें आपकी पोस्ट रहेगी ऑफिस असिस्टेंट की for rural rural self employment training institute region on contract basis for the year 2024 to 25, यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब रहेगी इस इंस्टीट्यूट के लिए। एकेडमिक ईयर जो है वो आपका रहेगा 24 से लेके 25, एक साल की आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस जॉब रहेगी। आगे बात करेंगे यहाँ पे इसके पोस्ट के बारे में, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी। एज की बात करें तो यहाँ पे आपकी एज अगर 22 से लेके 40 ईयर की एज है तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए B S W, B A, B com में विद कंप्यूटर नॉलेज, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल यहाँ पे क्वालिफिकेशन है knowledge in basic accounts and book keeping. अब जैसा कि मैंने आपको कहा है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है, एक साल की रहेगी, जो भी आपका एकेडमिक ईयर है 2024 से लेके 25 तक। आगे यहाँ पे बात करेंगे जॉब प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पे आपकी जो है जॉब प्रोफाइल रहेगी, आपको यहाँ पे डायरेक्टर को असिस्ट करना होगा और जो इंस्टीट्यूट्स के फंक्शंस होंगे, जो उसकी फैकल्टी होगी उनको असिस्ट करना होगा, कुछ अकाउंट्स को मेंटेन करना होगा, वाउचर्स, बुक रजिस्टर्स अपडेट अपडेट करने होंगे, डेटास को, पीरियडिकल रिपोर्ट्स फॉलोअप करने होंगे और आपकी कुछ इसी तरह की सेंटर्स की एक्टिविटीज़ होगी जो आपको मैनेज करनी होगी। मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे आपके आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात आती है सैलरी की, तो आपको यहाँ पे मंथली स्टाइपेंड 12,000 आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यानी 12,000 आपकी यहाँ पे पर मंथ सैलरी रहेगी। तो बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फीस की, तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं रखी गई है। अब यहाँ पे इसकी लास्ट डेट जो है वो अप्लाई करने की वो है सेकेंड मई 2024, तो इससे पहले पहले दोस्तों आप अप्लाई कर देना। इसमें तो दोस्तों कोई एग्जाम की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो किसी अदर बैंकिंग गवर्नमेंट एग्जाम की, तो उसके लिए आप बैंकिंग के जो नोट्स है उसमें एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ये पूरा कंटेंट और पूरे टॉपिक्स जो है वो इसमें इंक्लूड मिलेंगे। तो इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार ज़रूर से चेकआउट कर देना। तो दोस्तों इसमें इसके रिलेटेड अगर आपको और इंस्ट्रक्शंस चाहिए तो इसकी लिंक, इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसकी लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में जो है वो ऐड कर दूंगा, वहां पे जाके आप फुल डिटेल्स जो है वो वहां से ले सकते हो। तो दोस्तों ये पूरी वीडियो थी इस अपडेट के रिगार्डिंग। आई होप कि आपको सब कुछ चीज़ें इसमें समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।